लोमड़ी और सारस। एक समय लोमड़ी और सारस के बीच मुलाकात की शर्तें थी और बहुत अच्छे दोस्त लगे। तो लोमड़ी ने सारस को खाने पर आमंत्रित किया और मजाक के लिए उसके आगे कुछ न रखा, लेकिन एक बहुत उथले डिश में कुछ सूप। यह फॉक्स आसानी से लैप कर सकता है, लेकिन सारस अपनी लंबी चोंच का सिरा केवल उसमें गीला कर सकता था। और जैसे ही उसने शुरू किया, उसने भूखा ही खाना छोड़ दिया। मुझे खेद है, फॉक्स ने कहा, सूप आपको पसंद नहीं है। प्रार्थना करो, माफी मत मांगो, सारस ने कहा। मुझे आशा है कि आप इस यात्रा पर लौटेंगे और जल्द ही मेरे साथ आकर भोजन करेंगे। इसलिए एक दिन नियुक्त किया गया जब लोमड़ी को सारस से मिलना चाहिए। लेकिन जब वे मेज पर बैठे थे, उनका रात का खाना एक बहुत लंबी गर्दन वाले जार में एक संकीर्ण मुंह के साथ समाहित था, जिसमें लोमड़ी अपना थूथन नहीं डाल सकती थी। वह केवल इतना ही कर सका कि जार को बाहर से चाट लिया। मैं रात के खाने के लिए माफी नहीं मांगूंगा, सारस ने कहा, क्योंकि एक बुरा मोड़ दूसरे का हकदार है। कहानी का शिक्षण है, एक बुरा मोड़ दूसरे का हकदार है।